हे वाट्सअप गाइस मेरा नाम है मोहता स्वागत आपका मेरे चानल पे तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेक्या हूं पांच अमेसिंग हाइकिंग अप्स तो यह आप्स आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएंगे यह नीचे दियो है लिंक से आप इन्स्टॉल कर स तो इस अप का नाम है हाइड स्क्रीन तो आपके अंदर जाने के बाद आपको सारी पर्मिशिंस अलाव करना है उसके बाद आपको स्टार्ट पे क्लिक करना फिर बाहर आने के बाद आपको ऐसा एक आइकन दिख रहा होगा उस आइकन पे क्लिक करते ही आपकी जो होम स्क्र फोन की वो ओफ हो जाएगी और आपके जो सारे बटन्स है वो काम करना बंद कर देंगे बेसिकली यह आपके स्क्रीन पे एक ब्लाक कलर की लेयर जो है एनेबल करती है जिसकी वज़े से आपको लगता है कि आपका जो फोन है वो खराब हो चुका है या बंद हो चुका है तो आप उसे आउन कर सकते हो वापस आपको बस स्क्रीन पे डबल टैप करना है और आपका फोन जो है ओन हो जाएगा आप इसे यूज़ कर सकते हो अपने दोस्को प्रैंक करने के लिए या फिर किसी को परेशान करने के लिए आप इस आप का यूज़ कर सकते हो तो यहां पर लेके अपने दोस्त को send कर सकते हो और उसे जो है प्रैंक कर सकते हो आप तो यह बेसिकलि एक प्रैंक अप है आप इसका यूज कर सकते हो fun के वे में बट अगर आप इसका illegal तरीके से यूज करते हो तो आपके लिए परेशानी आ सकती है और आपको कुछ और कस्टमाइजेशन्स मिल जाती हैं तो आप अपना एक अकाउंट क्रियेट करके आप उसे ओफिशियल भी दिखा सकते हो अपने दोस्कों और उसे बोल सकते हो कि आप जो है ट्विटर पे ओफिशियल हो गए हो तो याँ पे जो थर्ड आप हैं हमारी लिस्ट में वो है Insta Fake Chats तो इसकी मद्दच चे आप Instagram में Fake Chats क्रियेट कर सकते हो और आप किसी को भी उसका screenshot लेके prank कर सकते हो तो याँ पे मैंने मोदी जी से अपने आपको हाइ मोहित का मेसेज जो है फिर उसकी एक photo को डाल देना है फिर आप ये सब कर देने के बाद आपको बस अपने messages को type करना है और send या receive के option में click करना है बस इस app की एक ही बहुत बुरी बात है कि इसमें बहुत सारे ads आते हैं तो अगर आप इसका premium version buy करना चाहते हो तो आपको उसके लिए थोड़ा सा amount जो है pay करना पड़ेगा तो काफी अच्छी app है किसी को prank करने के लिए काफी अच्छी तरीके से जो है काम करती है तो चलते हम अपनी अगली app की तरफ तो यहाँ पे जो अगली app है list में वो है temp mail तो कई websites ऐसी होती है कि वो आपका email ID मांगती है बट आपको जो है अपनी email ID देने में थोड़ा सा risk होता है किसी भी fake website में डालने के लिए तो आप इस आपका use कर सकते हो और fake email IDs को generate कर रहा सकते हो और इस आपके use से आप किसी भी website में login कर सकते हो और कोई भी verification के लिए अगर कोई code आता है तो इस app में directly आ जाता है तो यहाँ पर जो अगली आप है वो है Paytm का एक fake version तो इस आपको यूज़ करके आप किसी को भी prank कर सकते हो आप अगर किसी shop में जाते हो तो आपने देखा होगा जो है Paytm का आपको Pay का option मिलता है तो वहाँ पर आप उस seller को Pay कर देते हो बट इस app के तुरू आप उस seller को दिखा सकते हो कि आपने Pay किया है बट आपकी account से एक भी पैसा जो है नहीं जाएगा तो इस आपका गलत तरीके से बहुत यूज़ होता है बट यह app सिर्फ एक security purpose के लिए है लाइक Instagram पे काफी fake sellers होते हैं तो यह उनके लिए होता है आप चाहे तो इसे यूज़ कर सकते हो नीचे इसका link मैं आपको दिए दूँगा तो प्लीज गाइस इसका गलत यूज़ मत कीज़ेगा यह सिर्फ एक security app है अगर आप इसे गलत तरीके से यूज़ करते हैं तो हमारा चैनल इसके लिए जिम्मेदार नहीं रहेगा तो यही थी वो 5 amazing hacking apps अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को like कर दीजे share कर दीजे अपने दोस्तों के साथ और चैनल को subscribe कर दीजे